लास्ट क्लास जो मैंने जहाँ पर छोड़ी थी, मुझे बड़ी अच्छी तरह से याद है कि मैंने कई सारी चीज़ें आप लोगों को बताई थी विल के बारे में, सेल के बारे में, यूज्ड के बारे में, है ना। आज की क्लास में हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे। सबसे पहले तो कौन सी क्लास है आज ये उमंग? नाइन्थ। आज हम लोगों का वर्ब का नाइन्थ लेक्चर है मॉडल के ऊपर। ये भी मॉडल के ही ऊपर है। आप लोगों से क्षमा चाहूँगा, लंबे समय से मैं क्लास नहीं ले पा रहा था। पहले मैं स्वस्थ था, फिर मम्मी हुई और थोड़ी सी व्यस्तता भी रही, और बहुत सारे शेड्यूल होते हैं अभी, बहुत सारे क्लासेस आप लोगों के लिए प्लान कर रहा हूँ जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी, वो भी आप लोगों को देखना होगा। तो इस वजह से बहुत सारी चीज़ें मैं प्लान करते करते थक गया, तो क्लासेस कंटिन्यू प्रॉपर नहीं हो पाई। बट ठीक है, आज की क्लास आपकी जो मॉडल के ऊपर है वो ये समझना है कि हमारे सामने जो वुड होता है, हमारे सामने जो कुड होता है, या हमारे सामने जो माइट होता है, ये बेसिकली क्या होता है, वुड, कुड या माइट। प्यारे बच्चे, आपको पता होगा कि वुड को मैंने बहुत डिटेल में समझाया है कि वुड और यूज्ड टू में बहुत ज़मीन आसमान का डिफरेंस होता है, मैंने पढ़ाया है। तो एक यूज तो आप समझेंगे कि पोलाइटनेस के सेंस में यूज करते हैं, पास्ट हैबिट बताने के लिए इस्तेमाल करते हैं, और ये पास्ट फॉर्म ऑफ विल है। ये जरूर याद रखें कि ये पास्ट फॉर्म ऑफ विल है। कुड के बारे में बात कर लें तो भी पोलाइटनेस की बात करता है, ये बात करता है पास्ट की एबिलिटी की, एबिलिटी ऑफ पास्ट, और ये कहीं ना कहीं पास्ट फॉर्म ऑफ कैन है। माइट के बारे में बात करें तो माइट पोलाइटनेस की बात तो नहीं करता, माइट भी पास्ट की, पास्ट की ना कह करके कह दिया जाए लीस्ट पॉसिबिलिटी। किसी भी चीज़ की अगर लीस्ट पॉसिबिलिटी है उसके लिए हम लोग यूज करते हैं माइट का। और ये क्या है, पास्ट फॉर्म ऑफ मे है। ये मैं वो जानकारी <laughs> आपको दे रहा हूँ जो बुकिश है, जैसा किताबों में लिखा है, लेकिन हम लोगों को इससे हट करके कुछ सीखना है। पूनम कह रही हैं कि your sound so fresh today. आज मेरी आवाज़ बहुत ज़्यादा फ्रेश है। मैं बहुत दिन बाद क्लास ले रहा हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं है चेतना? एक बार मैं खुद ही सुन लेता हूँ अगर ऐसी बात है। जो बुकिश है, जैसा किताबों में लिखा है, लेकिन हम लोगों को इससे हट करके कुछ सीखना है। हाँ, आवाज़ बहुत अच्छी है।
बच्चों वाले क्वेश्चन लिख रहा हूँ, आप लोग कर ले जाओगे, पेपर में ही पूछा भी जाता है क्या। एक बड़ी अच्छी सी मुझे कहानी याद आ रही है, मैं सुना देता हूँ, मतलब मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं ऑनलाइन हूँ या ऑफलाइन हूँ। दो बच्चे मेरे सामने बैठे हैं, एक है जिसने नकलची स्कूल से बीएससी करने की सोची है, कर रहा है, नकल मिली नहीं, रट के गया पेपर देने, पेपर दे के आया, बैठ के मिलान कर रहे हैं, ससुर वहाँ फेल होंगे और यहाँ पर कम से कम english पढ़ा रहा हूँ तो english पढ़ेंगे नहीं। भारत इसीलिए पिछड़ रहा है। अच्छा, ऐसे लोग खुद जाते हैं और जिस बच्चे से पूछ रहे हो पढ़ने में बहुत तेज है, पढ़ने में बहुत अच्छा है, लेकिन फिर भी सिलेक्शन नहीं होगा। वजह, ऐसे चमन चूतियों को साथ लेके चलना है। Getting? Be sincere. What is the matter writing here? First consider it. तो I knew that he will not go there. I asked him if he can speak French. He suppose that it may rain. तीनों में क्या गलती है सबको पता चल गया होगा।
बड़े आसानी से गलती दिखी होगी। यहाँ पे न्यू देखा जाएगा तो ये पास्ट है, ये पास्ट है, ये पास्ट है। अब अगर ये पास्ट है तो यहाँ विल नहीं आएगा, यहाँ वुड आएगा। मेरी बात ध्यान रखिएगा, ये वुड पास्ट फॉर्म है विल की। यहाँ वुड का मतलब पोलाइटनेस नहीं है, यहाँ वुड का मतलब पास्ट की हैबिट नहीं है। यहाँ कैन नहीं आएगा, यहाँ क्या आएगा, यहाँ आएगा could, past form of can. और यहाँ मे नहीं आएगा, यहाँ क्या आएगा, might, past form of may. तो ये बातें आप लोगों को सबसे पहले समझनी पड़ेंगी, ये बेसिक चीजें हैं। तो जब ये सारी बातें आप लोगों को समझ में आ जाएंगी फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। यस राधे मैथमेटिक्स, पास्ट को पास्ट में ही ले जाते हैं। अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जैसे लिखा था, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था कि mister Gupta mister Gupta did not solve the questions though his best efforts. ने बेहतरीन प्रयास किए, क्या गलती हो सकती है इसमें? देखिए निगेटिव करने के कई तरीके होते हैं। जैसे मैंने लिखा सेंटेंस में ही डिड नॉट रन और एक मैंने लिखा ही कुड नॉट रन. तो एक लिखा है ही डिड नॉट रन और दूसरा लिखा है ही कुड नॉट रन, दोनों में अंतर है। हिंदी करने वाले हिंदी कर चुके होंगे। ही डिड नॉट रन, वह नहीं दौड़ा, वह नहीं दौड़ सका, हिंदी हो गई होगी। हो ही नहीं सकता एप्पल का और सेब ना मन में आए। लेकिन अंतर है, english को english की तरह सीखो। ये डेलिबरेट एक्शन है, ये वर्क डेलिबरेटली किया गया है। डेलिबरेटली का मतलब नोइंगली, जानबूझकर। जैसे मैंने कहा ही वेंट, चला गया, ही डिड नॉट गो, नहीं गया, जानबूझकर काम किया गया है। और जब मैं कहता हूं ही कुड नॉट रन, तो ये कहीं ना कहीं उसकी मैं इनएबिलिटी के बारे में बात कर रहा होता हूं।
प्रयास तो उसने खूब किया दौड़ने की, लेकिन दौड़ नहीं पाया, ही कुड नॉट रन। अब यहाँ उसकी इनएबिलिटी है, कुड पास्ट की एबिलिटी है, नॉट लगा दिया तो निगेटिव एबिलिटी, तो मतलब प्रयास तो किया कि हम दौड़ जाएँ, बन जाए घोड़ा, लेकिन दौड़ नहीं पाए, तो कुड नॉट रन। अब सेंटेंस अगर देखो, मैं बार बार कहता हूँ सेंटेंस में कॉन्टेक्स्ट खोजने की आदत बनाओ। अगर ये इतना दिया गया होता, अगर ये इतना ना दिया गया होता, सेंटेंस ठीक था, नहीं मन था नहीं सॉल्व किया, किसी बाप के नौकर थोड़े ना है, मिस्टर गुप्ता मिस्टर गुप्ता है, नहीं सॉल्व किया। लेकिन जब कॉन्टेक्स्ट दे दिया गया भैया कि दो हिज बेस्ट एफर्ट्स, अपने बेस्ट एफर्ट करने के बाद भी, तब क्या करोगे? मतलब उसने अपने एफर्ट्स ऐड किए हैं, स्टिल क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ, तो उसकी इनएबिलिटी है, और इनएबिलिटी के लिए डिड नहीं आता है, उसके लिए कुड आता है। तो क्वेश्चन को समझा जाता है, क्वेश्चन को सीखा जाता है। हरिओम सैनी, जय हिंद। बच्चे एक सेंटेंस और हमने लिख दिया, द जज टेस्टेड द accused if he would tell a lie. एक सेंटेंस बेटा और लेते हैं।
बच्चों आंसर करो,
वुड नहीं ऊपर वाले में फिर भी नहीं
इफ के साथ नहीं होगा तो नहीं ना।
क्या होगा?
ऊपर वाले में के साथ वुड नहीं आएगा।
इफ के साथ वुड नहीं आएगा। क्यों? इफ के साथ जब कंडीशनल बनता है तब वुड नहीं आता, कंडीशनल नहीं है ये, समझ गए? इसीलिए कहते हैं कम से कम एक तरफ पे तो रहो। मेरे गुस्सा बहुत जोर आ रही थी, बीपी बढ़ रही थी, इसीलिए मैंने टॉफ़ी खा ली। ये दूसरी टॉफ़ी खा रहा हूँ, देखो टॉफ़ी फोड़े, देखो मैं दो टॉफ़ी खा चुका हूँ। थैंक यू, क्या नाम था इनका? थैंक यू खुशी। खुशी के हम चाचा लगते हैं। थैंक यू, थैंक यू। और खुशी ने हमें ढेर सारी टॉफ़ी दे रखी है, और जितनी बार हाथ जा रहा है, वैसे ये बच्चों को सोचना चाहिए कि जब चलें तो अपने गुरु के लिए कुछ लेकर चलें। ढेर सारी टॉफ़ियाँ हैं, दीज आर कैंडी, कुछ लेके आना चाहिए। जैसे इस समय ठंडियों का मौसम है तो कोई गाजर का हलवा ही ले आए, कोई गजक ले आए, कोई मूंगफली पट्टी ले आए, इसलिए लाना चाहिए लोगों को। हम्म? अब जो लोग हैं दूर से देख रहे हैं, कोई मेरठ से देख रहा है, कोई दिल्ली से देख रहा है, वो खाने के लिए पैसा ट्रांसफ़र करता रहे महीने का, रोज का करता रहे, दस दस रुपये पेटीएम करता रहे, या हफ्ते का सत्तर कर दे तो मान्य हो जाएगा। खैर मजाक कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं करना है। खैर क्वेश्चन में द जज टेस्टेड द अक्यूज्ड। अक्यूज्ड का मतलब होता है अपराधी, ठीक है, जिसके ऊपर अपराध लगाया गया है, मतलब तुम, ठीक। द जज tested the accused if he would tell a lie. देखो क्या गलती हो सकती है राज?
The judge tested the accused if he would tell a lie.
हम्म, देखो इसमें भी लोग आंसर कर रहे हैं। ये बच्चे जो पढ़ने वाले टॉपर हैं हमारे इसमें जुड़े हुए हैं भाई, ये सब पांच लोग जो देख रहे हैं ये भी तो करें आंसर।
सर वुड की जगह कुछ और हो सकता है।
अब वो तो ऑब्वियस ही बात है कि मॉडल का क्वेश्चन है तो मॉडल की गलती होगी, वुड पढ़ा रहे हैं तो वुड की ही गलती होगी,
वुड,
कुड होगा। वाई?
क्योंकि सर ये उसकी इनेबिलिटी दिखाएगा ना सर।
अच्छा ये उसकी इनेबिलिटी है,
If he could tell a lie, ability है।
एबिलिटी है झूठ बोलना। अरे भाई इतने बड़े कॉन्टेक्स्ट में बना रहे हो। टेस्ट यहाँ दे दिया गया है, टेस्ट वर्ब। तो टेस्ट किस चीज को किया जाता है? टेस्ट हमेशा एबिलिटी को किया जाता है। अगर हम आपका टेस्ट लेंगे तो क्या चेक करेंगे? एबिलिटी चेक करेंगे भाई। अगर आप समझें सेंटेंस को, we shall test, अब प्रेशर कुकर है तो क्या चेक करेंगे? प्रेशर कुकर का तो उसका यही तो चेक करेंगे कि कितनी पार है। तो टेस्ट वर्ब से कभी कई सारी चीजें सीखने को मिल गई, बहुत कुछ बोलते हैं कॉन्टेक्स्ट। खुशी, थैंक यू फॉर टॉपिक। तुम्हारे ऊपर एक सेंटेंस लिखता हूँ। Khushi, Khushi could buy some books even though she had no money. देखो यार, हम बहुत आराम से पढ़ाने वाले टीचर हैं। जल्दबाजी वाले जानते हो क्या करते हैं? पीपीटी लगा के छाप देते हैं। हमारे कहने का सिद्धांत यह है कि हम लिखने के बाद इतना समय दे देते हैं कि अगर एक घंटे की क्लास है तो बच्चा उसको टू एक्स पे लगा के धीरे से टक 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 नोट करता जाए, देखता जाए।
थोड़ा पढ़ो, सॉलिड पढ़ो, पढ़ो बिल्कुल रंगबाजी से। अभी मॉडल, अभी मैं कम से कम दस दिन पढ़ाऊंगा। अभी ये मॉडल का वो वर्जन ख़त्म कर रहा हूँ जो मैंने ऑफलाइन बैच में ख़त्म किया था, जब अविरल प्रताप सिंह जैसे लोग पढ़ते थे। फिर मॉडल का दूसरा लेवल पढ़ाऊंगा जो कई सारी बुक्स का मिसलिनियस होगा, फिर इस पर प्रैक्टिस करवाऊंगा, तब मॉडल ख़त्म कराऊंगा। तो मुझे समय नहीं मिल पा रहा है। हम्म, आंसर दें भैया। यस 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 चेतना। दूसरा सेंटेंस देते हैं बहुत फ्री होकर के। जब से डांटा है तब से मुंह बना है। ये दिखाता बड़े हो गए, पंख लग गए हैं। बताओ। बताएं क्या गलती है, दोनों में कौन सा सही है? बच्चों कमेंट करें।
दोनों में एक सही है।
हम्म,
दोनों में एक सही है।
कौन सा? अच्छा पांच थी।
First one correct.
मेरी एक आदत है दोस्तों, मैं कभी सही नहीं लिखता।
तो सर फिर उसमें एक्सट्रीम पॉसिबिलिटी है तो माइट वहाँ पे might be.
No, might is wrong. Ability तो पास्ट की है ना, कि पैसा एक नहीं और किताबें खरीद सकती थी। एबिलिटी तो पास्ट की है ना कि बक्से को किनारे ढकेल सकते थे, जबकि वो बहुत ज्यादा भारी था। ध्यान रखिएगा दोस्तों। फिर करें क्या, जो करने जा रहा हूं उसके लिए जानते हो क्या करना पड़ेगा, आपको सोचना पड़ेगा। यहां पे हमें यूज करना पड़ेगा मैनेज्ड टू। आहा गुरु छा गए, मैनेज टू, हाँ ये तो पहली बार सुन रहे हैं। तो मैनेज टू कब आता है समझो, पास्ट की एबिलिटी के लिए समझना मेरी बात। दो तरह की पास्ट की एबिलिटी होती है, एक होती है जनरल और एक होती है पर्टिकुलर। तो पास्ट की जो जनरल एबिलिटी होती है, जनरल का मतलब जनरल बोगी होती है सबके लिए, फॉर ऑल। एक ऐसी एबिलिटी जो सबके लिए वैलिड है, एक ऐसी एबिलिटी जो सबके लिए वैलिड है, उसके लिए हम लोग पास्ट में क्या यूज करते हैं, कुड। लेकिन जब वो एबिलिटी किसी पर्टिकुलर की हो जाती है तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं वाज या वर के साथ एबल टू, वाज या वर के साथ एबल टू या मैनेज्ड टू, या मैनेज्ड टू। फिर समझिएगा, जब वो एबिलिटी सबके लिए वैलिड है तो कुड, और किसी एक के लिए वैलिड है, सबके लिए वैलिड नहीं है, तो वाज वर के साथ एबल टू या मैनेज टू। पैसा ना होना और फिर भी किताबें खरीद लेना, ये सबकी एबिलिटी नहीं हो सकती, ये केवल खुशी की एबिलिटी है। हर आदमी इतना बतूनी नहीं होगा कि पैसा नहीं लेकिन किताबें खरीद लेगा, ये किसी पर्टिकुलर की एबिलिटी है। इसलिए या तो मैनेज टू करो या तो वाज वर के साथ एबल टू करो।
Aviral move the box to the corner, भैया हम ना ढकेल पाए, गढ़ू है, हर आदमी लौह पुरुष तो है नहीं, वो कैसे ढकेल ले गया? बोले वो पर्टिकुलर एबिलिटी है बाबा की। तो जो पर्टिकुलर एबिलिटी है, तो जो पर्टिकुलर एबिलिटी है बेटा, उसके लिए हमने लिख दिया मैनेज्ड टू। समझो तो बात को गहराई से। तो पास्ट की एबिलिटी के लिए कुड भी आता है, वाज वर के साथ एबल टू भी आता है, मैनेज टू भी आता है, लेकिन दोनों में अंतर है। ठीक है, चलो आगे बढ़ो। बच्चों आप लोगों को समझ में आया? आई थिंक आप लोगों को समझ में आया होगा। और भी कॉन्सेप्ट हैं, अभी पास्ट की एबिलिटी खत्म नहीं हुई है, अभी पास्ट की एबिलिटी पे और डिटेल में कॉन्सेप्ट मैं पढ़ाऊंगा, और ज्यादा डिटेल में, लेकिन आज नहीं, कल। जय श्री राम, धन्यवाद।